अब तक हम REPL का लाभ उठाकर कैलकुलेटर के रूप में पाइथन का उपयोग करते थे। क्या उन कैलकुलेशंस के रिजल्ट को स्टोर करना अच्छा नहीं होगा? इसके लिए हम पाइथन वेरिएबल का उपयोग करते हैं। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि एक वेरिएबल क्या है और इसे कैसे डिक्लेयर किया जाए। हम वेरिएबल बनाने के लिए नियमों और बेस्ट प्रैक्टिसेस को भी देखेंगे। आइए पहले प्रश्न से शुरू करते हैं कि पाइथन वेरिएबल क्या है। वेरिएबल का उपयोग उन इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए किया जाता है जिन्हें बाद में रेफरेंस्ड किया जा सकता है। प्लीज यह समझने का प्रयास करें कि वेरिएबल क्या है और मुझे लगता है कि यह बहुत सिंपल है। तो एक वेरिएबल वह है जिसका उपयोग हम रिजल्ट को नाम देने के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए हम जो कैलकुलेशन करते हैं या दूसरे शब्दों में हम उस कैलकुलेशंस के रिजल्ट को एक वेरिएबल्स निर्दिष्ट कर सकते हैं। हम अनलिमिटेड अमाउंट में वेरिएबल बना सकते हैं, हमें बस यह सुनिश्चित करना है कि हम उन्हें यूनिक नाम दें। आशा है आप समझ गए होंगे कि वेरिएबल क्या है। अब आइए यह देखना शुरू करें कि हम वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करते हैं। हम REPL में रिजल्ट नाम का एक पाइथन वेरिएबल बनाएंगे, लेकिन ऐसा करने से पहले हम कोशिश करेंगे और देखेंगे कि क्या पाइथन को पहले से ही पता है कि रिजल्ट क्या है। आइए पाइथन टर्मिनल में रिजल्ट टाइप करें और एंटर दबाएं। देखें, यह वह तरीका है जिससे पाइथन आपको त्रुटियों के बारे में बताता है। पहली दो लाइन पर ध्यान न दें और इसके बजाय एक्चुअल एरर पर ध्यान केंद्रित करें। पाइथन रिपोर्ट करता है कि name result is not defined. यदि आप जानते हैं कि कहाँ देखना है तो पाइथन एरर मददगार होती हैं। इसीलिए मैं आपको यह दिखाना चाहता था। अंततः आपको स्वयं ही कोड लिखना होगा और अनफॉर्चुनेटली एरर का सामना करना काम का एक बड़ा हिस्सा है। एरर को समझने में सक्षम होना एक उपयोगी स्किल होगा। अब वेरिएबल नाम रिजल्ट को डिक्लेयर करें और इसे फिर से ट्राई करें। चलिए रिजल्ट इज इक्वल टू पाँच इंटू दस के बराबर है दर्ज करें और एंटर दबाएं। पाइथन असाइनमेंट देखता है, हम रिजल्ट नामक वेरिएबल को पाँच इंटू दस का रिजल्ट असाइन करते हैं। असाइनमेंट इक्वल सिंबल के साथ किए जाते हैं, जिसे सुविधाजनक रूप से इस कहा जाता है। तो हमने अभी पाइथन को बताया, I declare that result is the result of the expression five into ten. इसके बाद हम रिजल्ट टाइप करते हैं और एंटर दबाते हैं और देखो क्या होता है। पाइथन इसे एक कमांड के रूप में नहीं पहचानता है, इसलिए यह देखने की कोशिश करता है कि क्या शायद इस नाम के साथ कोई वेरिएबल है। वहां है और हमने इसे 50 डिक्लेयर किया है, इसलिए यह 50 नंबर को इवैल्यूएट्स करती है जो स्क्रीन पर प्रिंट होती है। आशा है आप इस एग्जाम्पल को समझ गए होंगे। और हाँ, यह बहुत सिंपल था। आपको यह वीडियो पाइथन सीखने में कैसा लग रहा है? कमेंट करके मुझे बताएं।
वेरिएबल्स के बारे में अधिक जानने के लिए वीडियो देखते रहें। आइए देखें कि पाइथन वेरिएबल्स को कैसे नाम दें और उनके नियम क्या हैं। एग्जाम्पल में हमने सामान्य नाम रिजल्ट चुना है, लेकिन आप कोई भी नाम चुन सकते हैं जो आपको उचित लगे। एक सामान्य नियम के रूप में हमेशा एक ऐसा वेरिएबल नाम चुने जो इसकी कंटेंट्स का सबसे अच्छा डिस्क्रिप्शन करता हो। यह प्रैक्टिस आपके कोड को अधिक रीडेबल और समझने में आसान बनाता है। उदाहरण के लिए, यदि हम यहाँ शॉपिंग कार्ट की टोटल कीमत की कैलकुलेट कर रहे थे तो एक अच्छा नाम shopping underscore cart underscore total होगा। शॉर्ट में नाम बताने का प्रयास न करें। एस सी टी जैसे शॉर्ट नाम के बजाय शॉपिंग कार्ट टोटल जैसे साफ, पढ़ने योग्य नाम रखना बेहतर है। जैसा कि आप जल्द ही सीखेंगे, एक अच्छा कोड कंपाइलर वेरिएबल नाम जैसी चीजों को खुद पूर्ण करता है, इसलिए तो आपको उन्हें पूरी तरह से टाइप करने की जरूरत नहीं है। आइए देखें कि एक्सप्रेशन में वेरिएबल का उपयोग कैसे करें। वेरिएबल्स पाइथन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है क्योंकि आप उनका उपयोग एक्सप्रेशन में भी कर सकते हैं। आइए देखें एक्सप्रेशन किसको कहा जाता है। एक एक्सप्रेशन वह कुछ भी है जिसका पाइथन किसी वैल्यू पर इवैल्यूएट कर सकता है। एग्जाम्पल्स के लिए रिजल्ट को टू से मल्टीपल करने पे आउटपुट 100 होगा और रिजल्ट को रिजल्ट से माइनस करने पे जीरो आउटपुट होगा। आइए इसे सीधे टर्मिनल में चेक करते हैं। आप देख सकते हैं कि मैं रिजल्ट को एक्सप्रेशन के रूप में उपयोग कर रहा हूं, लेकिन पाइथन जानता है कि यह वेरिएबल है जिसे हमने पहले ही असाइन कर दिया है। तो पाइथन इस एक्सप्रेशन को वैल्यू के रूप में इवैल्यूएट करता है और हमें आउटपुट देता है। आशा है आप इसे समझ रहे होंगे। अब देखते हैं कि पाइथन में वेरिएबल कितने प्रकार के होते हैं। वैसे किसी वेरिएबल को असाइनमेंट कोई नंबर होना जरूरी नहीं है। पाइथन में नंबर्स के अलावा कई डेटा प्रकार हैं जो सभी एक एक्सप्रेशन का रिजल्ट हो सकते हैं। ऐसा ही एक डेटा प्रकार स्ट्रिंग है जो ट्यूटोरियल में आने वाला का सब्जेक्ट है, लेकिन अदर्स भी हैं जैसे बूलियन और ट्यूपल्स। पाइथन में टाइप क्लोज ब्रैकेट नामक एक बिल्ट इन फंक्शन है जिसका उपयोग हम वेरिएबल या एक्सप्रेशन प्रकार निर्धारित करने के लिए कर सकते हैं। आइए कुछ उदाहरण देखें जिन्हें हम सीधे पाइथन टर्मिनल में देखेंगे। सबसे पहले हम माई अंडरस्कोर नंबर नाम का वेरिएबल बना रहे हैं जिसके लिए हम चार नंबर असाइन कर रहे हैं। अब हमने चार के साथ एक वेरिएबल बनाया। अब हम पाइथन से पूछेंगे कि वह हमें बताए कि इस वेरिएबल का प्रकार क्या है। बस उस वेरिएबल को ब्रैकेट के अंतर्गत टाइप करना होगा। अब स्क्रीन पर देखें, पाइथन हमें बताता है कि वेरिएबल का प्रकार क्या है। पाइथन ने हमें बताया कि यह वेरिएबल क्लास इंट का है जो इंटीजर के लिए शॉर्टकट है। नेक्स्ट हम एक स्ट्रिंग बनाते हैं और पूछे जाने पर पाइथन वास्तव में हमें बताता है कि यह क्लास str का है जो स्ट्रिंग का शॉर्ट फॉर्म है। आइए हम पाइथन टर्मिनल में स्ट्रिंग का एक सैंपल देखें। हम माई अंडरस्कोर स्ट्रिंग वेरिएबल बना रहे हैं जिसके लिए हम एक शब्द वर्ल्ड असाइन कर रहे हैं।
अब हम पाइथन से पूछेंगे कि वह हमें बताए कि इस वेरिएबल का प्रकार क्या है। अब स्क्रीन पर देखें। पाइथन हमें बताता है कि वेरिएबल का प्रकार क्या है। बस उस वेरिएबल को ब्रैकेट के नीचे टाइप करना होगा और एंटर दबाना होगा। पूछे जाने पर पाइथन वास्तव में हमें बताता है कि यह क्लास एस का है, जो स्ट्रिंग का शॉर्ट फॉर्म है। मुझे आशा है कि अब आप जान गए हैं कि किसी भी वेरिएबल और एक्सप्रेशन का टाइप कैसे जाना जाता है। अब देखते हैं कि पाइथन में किसी भी वेरिएबल को कैसे नाम दिया जाए। वेरिएबल नाम में कुछ कैरेक्टर्स की अनुमति नहीं है, कुछ नियम हैं जिनका हमें पालन करना होगा। आइए वैलिड कैरेक्टर्स की पूरी लिस्ट से शुरुआत करें जो एक वेरिएबल नाम में दिखाई दे सकते हैं। पहला नियम यह है कि आप किसी भी वेरिएबल को नाम देने के लिए lower case A to Z और upper case A to Z का उपयोग कर सकते हैं। दूसरा नियम यह है कि आप शून्य टू नौ नंबर्स का उपयोग कर सकते हैं। और तीसरा नियम अंडरस्कोर का उपयोग करना है। पाइथन में वेरिएबल को नाम देने के लिए और दो नियम हैं, किसी भी वेरिएबल को नाम देने के लिए इसका पालन करना होगा। पहला नियम यह है कि वेरिएबल नाम एक लेटर या अंडरस्कोर कैरेक्टर से शुरू होने चाहिए और किसी नंबर से शुरू नहीं हो सकते। दूसरा नियम यह है कि वेरिएबल नाम केस सेंसिटिव होते हैं। स्क्रीन पर आप वैलिड वेरिएबल नामों के कुछ उदाहरण देख रहे हैं, जो सभी पांच नियमों का पालन करते हैं। आशा है आप समझ रहे होंगे। और अब यहाँ कुछ उदाहरण इनवैलिड वेरिएबल नाम के हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि पहला वेरिएबल नाम नंबर एक से शुरू होता है, जो नियमों के विरुद्ध है, इसलिए यह अमान्य वेरिएबल नाम है। आप दूसरा वेरिएबल नाम देख रहे हैं जिसमें डैश शामिल है, जो स्पेशल कैरेक्टर है और जो नियमों के विरुद्ध है, इसलिए यह अमान्य वेरिएबल नाम है। और लास्ट में आप जो तीसरा वेरिएबल नाम माय वर्ल्ड देख रहे हैं उसमें स्पेस शामिल है, इसलिए यह अमान्य वेरिएबल नाम है। मुझे आशा है कि अब आप समझ गए होंगे कि किसी वेरिएबल को कैसे नाम नहीं देना चाहिए। एक और बात याद रखें कि वेरिएबल नाम केस सेंसिटिव होते हैं, इसलिए जो नाम आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वे समान नहीं हैं। पाइथन में वेरिएबल्स को नाम कैसे दे इसके लिए बस इतना ही। इसके साथ हम वेरिएबल विषयों को समाप्त करते हैं, लेकिन जब भी आवश्यकता होगी इस विषय पर ट्यूटोरियल के दौरान चर्चा की जाएगी। आशा है कि आपको मेरे साथ पाइथन सीखना पसंद आ रहा होगा। यदि ऐसा है तो कृपया कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।